हेलो भाई, welcome back to my channel. तो भाई आज ना अपन बात करने वाले हैं कि अपन अपनी MARUTI SUZUKI FRONX में आपको पता है ये AUTOMATIC CLIMATE CONTROL मिलता है, ठीक है। तो भाई ये वर्क कैसे करता है, इसको मतलब इसका फीचर क्या है, इसमें कुछ हिडन फीचर है कि नहीं है, तो आज इस वीडियो में अपन वही बात करने वाले हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई अभी अपन आ चुके हैं गाड़ी के अंदर। तो भाई अभी आप देख लो, ये ऐसा कुछ आपको AUTOMATIC CLIMATE CONTROL इस गाड़ी में अपन को दिखने को मिल जाता है, ठीक है भाई। तो अभी ये काम कैसे करता है देखो भाई, तो जो जो ये वाला बटन है ना, ये तो सभी को पता है, देखो नॉर्मल सी चीज़ है, ये तो फ़ैन के लिए आप देख लो, ये टेम्परेचर अपन कम ज़्यादा कर सकते हैं इससे, और यहाँ से ऑफ़ करेंगे। लेकिन आप जैसे मान लो अगर आप चाहो, जैसे आपने फ़ैन बढ़ा दिया, अब आप यहाँ से आप जैसे आप बढ़ाओगे ना तो आप कम भी यहीं से कर सकते हो, लेकिन आप बंद नहीं कर सकते। देखो एक पॉइंट पे जाके आप ये बंद नहीं होगा, आपको ऑफ दबाना पड़ेगा इसके लिए, ठीक है भाई। ये हो गया एसी का कंट्रोल, मतलब जैसे मान लो आप हीटर चला रहे हो, आपने टेम्परेचर बढ़ा रखा है फुल एकदम हीटर वाला, ठीक है, तो हीटर चल जाएगा। लेकिन आपको मान लो फिर वापस से कूलिंग चाहिए ना, तो इसको टेम्परेचर को कम करके आप ये एसी वाला बटन जैसे बंद रहेगा उस टाइम, तो इसको ऑन कर दो, कंप्रेसर भी ऑन हो जाएगा और फिर उस हिसाब से आप चला सकते हो, ठीक है भाई। अब बात रही ऑटो की, ठीक है, अब ये कैसे काम करता है, तो भाई ये काम करेगा, मान लो अभी क्या कर रहा है, अभी अपना टेम्परेचर अट्ठारह पॉइंट आठ पे सेट है, ठीक है। अभी अपन को गाड़ी का टेम्परेचर मान लो बीस पे करना है, ठीक है, तो मैं इसको ऑटो पे कर दूंगा। अभी अपने आप ही फैन स्पीड बढ़ाने लग जाएगा इस तरीके से। तो भाई होप आपने देख लिया टेम्परेचर किस हिसाब से बढ़ाता है। अब इस हिसाब से ये टेम्परेचर बढ़ा के क्या करेगा, जब ये टेम्परेचर फुल पे रख देगा, एकदम फुल ब्लास्ट पे, जैसे बीस का टेम्परेचर मैंने सेट कर रखा था इसके अंदर, फुल एकदम मतलब फुल ब्लास्ट पे अपना ब्लोअर चला देगा फुल पोटेंशियल पे, कि गाड़ी के अंदर जो बीस का टेम्परेचर है ना वो मेंटेन हो जाए। फिर क्या करेगा, मान लो पूरी गाड़ी के अंदर बीस का टेम्परेचर मेंटेन हो गया ना, तो ये अपने आप ही जैसे फ़ैन की स्पीड कम ज़्यादा करता रहेगा, टेम्परेचर कम ज़्यादा नहीं करेगा, वो तो आपने सेट कर लिया सो कर लिया, ठीक है भाई। लेकिन हाँ, जब आपकी गाड़ी एकदम मतलब बीस का टेम्परेचर अचीव हो जाएगा ना, जब इसको लगेगा ठंड ज़्यादा हो रही है तो फ़ैन स्पीड कम करेगा, जब लगेगा कूलिंग कम हो रही है तो ज़्यादा अपने आप ही मतलब इसको सेट करता रहेगा। टेम्परेचर आपने सेट करना है कि आपने कितना टेम्परेचर सेट किया है, बीस का किया, अट्ठारह किया, लो पे किया है, या फिर मान लो आपने पच्चीस का टेम्परेचर सेट किया, चौबीस का टेम्परेचर सेट किया, वो आप पे डिपेंड करता है, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया ऑटो का। अब भाई ये जो आपको दिख रहा है ये है फ्रंट डिफोगर, मतलब जो सामने आपको यहाँ पे मिलता है ना ये वाला, यहाँ पे मान लो फॉग वगैरह जम जाए तो आपको सिंपली इसको दबा देना, ये सामने का वहाँ का यहाँ से फ्लो हट के वहाँ पे और पैरों में आपके हवा आनी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है भाई। ये हो गया फ्रंट डिफोगर, ये तो हो गया फ्रंट डिफोगर। ये है भाई रियर का डिफोगर। अब आप देख लो, आपको वहाँ पे पीछे वाली विंडशील्ड पे भाई आपको हल्की हल्की दानी से लाइन सी दिख रही होंगी। एक मिनट, अभी दिख रहे होंगे। तो भाई जो वो लाइन सी दिख रही है ना, वही आपका जो रियर डिफोगर है वो है, ठीक है भाई। तो अब आप समझ में आ गया होगा कि रियर डिफोगर कौन सा है। अब इसको चलाने के बाद अब वो चल जाएगा, और अगर आपकी रियल विंडशील्ड पे किसी भी टाइप का फॉग है ना, तो वो ये चीज़ हटा देगी। और भाई अभी बात करते हैं इस वाले की, तो ये है भाई मोड्स, ठीक है। मोड्स किस चीज़ के, अभी देख लो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि सिर्फ यहाँ से हवा आ रही है, लेकिन मेरे को पैरों में भी हवा चाहिए, तो ठीक है, तो मैं इसको यहाँ पे कर दूँगा। मैं यहाँ पे पैरों में भी आने लग गए इस तरीके से आपको। और भाई आपको एक सीक्रेट चीज़ बताऊँ, जैसे और गाड़ियों में आपने देखा होगा ना, तो भाई और गाड़ियों में आपने देखा होगा कि हवा जो है वो यहाँ से आती है, जो पैरों में अपन हवा खाते हैं ना, लेकिन इस गाड़ी में ना यहाँ से हवा आती है भाई, एकदम जो पैडल्स है ना इनके ऊपर से आती है, यहाँ से नहीं आती भाई। एक चीज़ मैंने इसमें नोटिस करी कि जैसे और गाड़ियों में वेंट्स यहाँ पे होते हैं, आपको दिखते होंगे ये इस साइड में जो ये वाला कंसोल होता है अपने इसके यहाँ पे, लेकिन इस वाली FRONX में ना यहाँ पे आपके वेंट्स आप है कहाँ पे वो नहीं पता, बट आपको एकदम ऊपर से हवा आएगी ना कि साइड से, जो कि मेरे को थोड़ा ऐसा अजीब लगता है, क्योंकि भाई पता नहीं क्यों वहाँ से वो ऊपर से हवा देती है और गाड़ी में मैंने देखा साइड से हवा आती है। और भाई जो इसमें ये मोड्स है, ये आप देख लो, यहाँ अभी पैरों में आएगी, सिर्फ पैरों में भी ले सकते हो, डिफोगर वो सब भी ऑन कर सकते हो, और सिर्फ फ्रंट का भी ऑन कर सकते हो, ये सब है, ठीक है भाई। अभी ये वाला जो बटन है ना, ये है रिसर्कुलेशन का। अब भाई इसको अभी रिसर्कुलेशन पे होना तो गाड़ी के अंदर से हवा लेगा, वैसे रिसर्कुलेट करता रहेगा। अभी इसको बंद कर दूंगा तो गाड़ी बाहर से हवा लेनी स्टार्ट कर देगी, ठीक है भाई। आपने देखा होगा अभी कि मोटर की आवाज़ आ रही है, वो जो फ्लैप होता है वो बंद चालू करने के लिए, ठीक है भाई। और अभी आपको यहाँ पे ये छेद से दिख रहे होंगे तीन, भाई ये है सेंसर। अब आप ऑटो पे चलाते हैं ना तो यही सेंस करता है कि टेम्परेचर मेंटेन हुआ कि नहीं हुआ, वो यहाँ से ही होता है। अभी कभी कभी आप देखना जब गाड़ी एकदम ठंडी हो जाए ना, जब ये टेम-, ये फैन स्पीड अपने आप कम करने लग जाए, तो आप क्या करना है यहाँ पे हाथ रख देना, उसके बाद आप देखना आपका टेम्परेचर गाड़ी अपने आप वापस बढ़ाने लग जाएगी, क्योंकि उसको टेम्परेचर का ही नहीं पता होगा कि कितना क्या सेट कर दिया इसने, ठीक है भाई। और भाई इसके अंदर अपन को कुछ एसी मोड्स भी मिल जाते हैं, जो अपन यहाँ पे फ्यूल इकोनॉमी में जाके यहाँ से AC modes while idling start stop, जो इसका स्टार्ट स्टॉप आता है ना उसके अकॉर्डिंग अपन सेट कर सकते हैं। स्टैंडर्ड पे भाई नॉर्मली बंद चालू करेगी, इकोनॉमी पे ज़्यादा तेल बचाने की सोचेगी इसलिए बार बार बंद करेगी, कंफर्ट पे ज़्यादा आपकी कंफर्ट का सोचेगी इसलिए बार बार बंद नहीं करेगी। तो भाई I hope आपको ये वीडियो थोड़ा समझ आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.
ਵੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਪਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਰੁੱਲਦੇ ਨੇ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੀ। ਵੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਕੋਲ ਮੇਰੇ ਪਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੰਝੂ ਮੇਰੇ ਰੁੱਲ।